नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. कुछ दिन पहले हमने आपको Bihar कैडर के कुछ अधिकारियों की संपत्ति के बारे में बताया था कि किन-किन अधिकारियों के पास कितनी संपत्ति है, कितने घर हैं, कितने कैश हैं, कितने गहने हैं और कितनी गाड़ियां हैं। लेकिन आपको बता दें कि कुछ अधिकारियों ने अपनी संपत्ति के ब्यौरा जो है वो नहीं दिखाया, यानी कि नहीं दिया है। अब ऐसे अधिकारियों पर बड़ा एक्शन लिया जाएगा। दरअसल आपको बता दें कि Bihar कैडर के डेढ़ दर्जन IPS अधिकारियों ने वर्ष 2023 की अपनी चल एवं अचल संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया है। इसको लेकर गृह विभाग ने एक बार फिर से डीजीपी आरएस भट्टी को पत्र लिखकर संबंधित पुलिस अधिकारियों को संपत्ति का ब्यौरा अपलोड करने के लिए निर्देश देने के लिए कहा है। मिली जानकारी के अनुसार गृह विभाग ने इसके लिए पूर्व में 9 जनवरी और 5 मार्च को DGP को पत्र लिखकर संबंधित पुलिस अधिकारियों के चल और अचल संपत्ति का ब्यौरा अपलोड करने को कहा था। पत्र में सामान्य प्रशासन विभाग के आदेश का हवाला देते हुए कहा गया कि जो पदाधिकारी वांछित संपत्ति विवरण समर्पित नहीं करेंगे उन्हें एक महीने के अंदर कारण स्पष्ट करते हुए अपने विवरण समर्पित करने के निर्देश दिए जाएंगे। अगर एक महीने की अवधि में भी संपत्ति का ब्यौरा समर्पित नहीं किया जाता है तो संबंधित पदाधिकारी और कर्मी के विरुद्ध विविध आरोप पत्र से निर्गत हुए विभागीय कार्रवाई चलाई जाएगी। विभाग के अनुसार प्रवीण वशिष्ठ, अरविंद कुमार, डॉक्टर परेश सक्सेना, जगमोहन, ओएन भास्कर, हरि प्रसाद एस, धुरत सायली, सवल राम, आदित्य कुमार, मोहम्मद सैफुर रहमान, शौर्य सुमन, विनीत कुमार, शुभम आर्य, शुभांक मिश्रा, भावेर दीक्षा, अरुण के साथ दो प्रमोटी IPS अधिकारी अशोक कुमार चौधरी और मदन कुमार आनंद ने 1 अप्रैल तक संपत्ति का ब्यौरा समर्पित नहीं किया है। वहीं कुछ दिन पहले Bihar कैडर के IPS और आईएएस अफसरों ने अपनी संपत्ति का ब्यौरा दिया था, जिसमें डीजीपी आरएस भट्टी, शिक्षा विभाग के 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 पाठक समेत आला अधिकारियों ने अपनी संपत्ति की जानकारी दी थी। तो आप देख सकते हैं कि Bihar कैडर के 16 IPS अफसरों ने अभी तक अपनी संपत्ति का ब्यौरा प्रशासन को नहीं दिया है। इस मामले में गृह विभाग ने DGP को पत्र लिख दिया है। अब एक महीने के भीतर उन्हें वक्त दिया गया है, नहीं तो फिर उन पर एक्शन लिया जाएगा। दरअसल आपको बता दें कि गृह विभाग की तरफ से Bihar के जितने भी आईएएस IPS अधिकारी हैं उनके संपत्ति का ब्यौरा उन्हें अपलोड करना था। ऐसे में गृह विभाग ने साफ-साफ ये कह दिया है कि जो अधिकारियों ने अभी तक अपनी संपत्ति का ब्यौरा अपलोड नहीं किया है उन पर बड़ा एक्शन लिया जाएगा। दरअसल आपको हमने कुछ दिन पहले कुछ अधिकारियों के लिस्ट के बारे में बात बताई थी कि किन-किन अधिकारियों ने अपने संपत्ति के बारे में बताया है, जिसमें बात अगर हम Bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की करें तो के के पाठक की संपत्ति को देखकर कहीं ना कहीं लोग जो है वो थोड़े शॉक्ड भी हो गए थे, क्योंकि के के पाठक के पास न तो घर है, ना ही ज्यादा कैश है और ना ही उनके पास अपनी खुद की गाड़ी है।
तो वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि डेढ़ दर्जन से ज्यादा आईएएस और IPS अधिकारियों ने अभी तक अपने संपत्ति का ब्यौरा जो है वो वेबसाइट पर अपलोड नहीं किया है। ऐसे में अब गृह विभाग ने DGP आर एस भट्टी को पत्र लिखा है और पत्र लिखकर कहा है कि एक महीने के भीतर उन सारे अधिकारियों के ब्यौरे जो हैं वो अपलोड कर देने चाहिए, क्योंकि अगर अपलोड नहीं होगा तो फिर उन अधिकारियों पर बड़ा एक्शन गृह विभाग लेगा। अब देखना होगा कि जिन जिन अधिकारियों के बारे में गृह विभाग ने पत्र लिखकर बताया है या फिर जिन जिन आईएएस और IPS अधिकारियों ने अपनी संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया है वो कब तक देते हैं और अगर जो अधिकारी नहीं देते हैं तो उस पर गृह विभाग क्या कुछ एक्शन लेता है, हम आपको अपने वीडियो के जरिए अपडेट करेंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।